दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम बात करेंगे हिंदी 100 मार्क्स के चैप्टर नंबर 9 के बारे में, जिसका नाम है प्रगीत और समाज। ये बिहार बोर्ड के आ, हिंदी 100 मार्क्स के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें प्रगीत और समाज के हम लोग सारांश को समझेंगे, समरी को समझेंगे। आपके एग्जाम में अक्सर बोल दिया जाता है कि प्रगीत और समाज पाठ के सारांश को लिखिए, तो उस समय आपको किस प्रकार से सारांश लिखनी रहेगी उसके बारे में बात करेंगे, अच्छे से आपको बताएंगे लाइन बाय लाइन पढ़ के आप उस तरीके से अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए बस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखते रहना। और सबसे पहले हम लोग को जानना है ये जो प्रगीत और समाज जो पाठ है इसके लेखक कौन है, उनका जन्म निधन कब हुआ था, कहाँ हुआ था, माता कौन थे, पिता कौन थे, ये सबसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रहते हैं, इसलिए वो ज़रूरी है याद करना और समझना। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग लेखक से शुरुआत करेंगे, फिर सारांश को देखेंगे। मैक्स और आप लोग इस वीडियो को लाइक कर लिए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। ऐसी वीडियोस यहाँ पे रेगुलरली आपको मिलते रहेगी, तो निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बाकी चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए ये जो है अपना प्रगीत और समाज पाठ, इसके लेखक कौन हो जाते हैं? इसके लेखक हो जाते हैं नामवर सिंह। कौन हो जाते हैं? नामवर सिंह। इनकी यहाँ पे तस्वीर लगी हुई है, यही है नामवर सिंह जी। और इनका जन्म जो होता है 28 जुलाई 1927 को बनारस उत्तर प्रदेश में होता है। ठीक है, कहाँ पे जन्म इनका होता है? इनका जन्म होता है 28 जुलाई 1927 को बनारस में। ठीक है, बनारस उत्तर प्रदेश में है, तो यहाँ पे इनका जन्म होता है। वही निधन की बात करें तो इनका निधन होता है चौदह फरवरी उन सॉरी उन्नीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को नई दिल्ली में, हाल में ही हुआ है निधन इनका चौदह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को नई दिल्ली में। और इनके माता का नाम था बागेश्वरी देवी और पिता का नाम था नागर सिंह, जो एक शिक्षक थे। तो ये बस आपको याद रखनी है नामवर सिंह जी के बारे में कि इनका जन्म कब हुआ है, निधन कब हुआ है, और स्पेशली ये जो है माता और पिताजी का नाम, तो माता का नाम था बागेश्वरी देवी और पिता का नाम था नागर सिंह। ठीक है, नामवर सिंह और बस नागर सिंह। ठीक है, तो ना, नामवर सिंह, पिता नागर सिंह, याद रहेगा। और बस इनका जन्म जो हुआ है बनारस में हुआ है, निधन नई दिल्ली में हुआ है। और निधन जो हुआ है चौदह सॉरी उन्नीस फरवरी को हुआ है 2019 को, और उसके बाद अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस को इनका निधन मतलब जन्म हुआ है। तो ये कुछ आपको याद रखनी है। ठीक है, ये हो गया लेखक के बारे में। अब अपन स्टार्ट करते हैं सारांश को देखना, समरी को समझना स्टार्ट करते हैं। देखिए जिस तरीके से हम आपको बताएंगे इस तरीके से आप अपने एग्जाम में अच्छे से लिख सकते हैं, तो अच्छे से बस अभी देखना शुरू करिए। देखिए प्रगीत और समाज एक आलोचनात्मक निबंध है। प्रगीत और समाज सबसे पहले यहाँ पे क्या है, ये एक निबंध है, और कैसा निबंध है, आलोचनात्मक निबंध है। यह निबंध जो है ना नामवर सिंह द्वारा लिखा गया है। सबसे पहले बात यहाँ पे एक बात क्लियर हो जाता है कि ये क्या है, एक निबंध है। दूसरा बात ये होता है कि यहाँ पे इसके लेखक कौन रहते हैं, नामवर सिंह जी। और यह निबंध आलोचनात्मक निबंधों की पुस्तक वाद विवाद और संवाद जो है, वाद विवाद और संवाद जो है, इससे लिया गया है, ठीक है। यह जो है आप देख रहे हैं प्रगीत और समाज, यह जो कहाँ से लिया गया है, ये लिया गया है आलोचनात्मक निबंधों का जो है पुस्तक जो है वाद विवाद संवाद, उससे लिया गया है। और इस निबंध में नामवर सिंह ने प्रगीत का समाज में क्या महत्व है उसके बारे में बताया है, ठीक है। प्रगीत एक ऐसा काव्य है जिसे गाया जा सकता है, ठीक है। प्रगीत क्या है? प्रगीत एक ऐसा काव्य है जिसे गाया जा सकता है, प्रगीत, ठीक है, ऐसा काव्य जिसे गाया जा सकता है, ठीक है। ये क्लियर हो गया। लेखक लिखते हैं कि आजकल कवि पर समाज के दबाव को महसूस किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप पहला जो अपना सेंटेंस लिखना स्टार्ट करेंगे, ये आपका क्लियर हो गया ना, ये आपका क्लियर हुआ कि नहीं हुआ कि प्रगीत और समाज एक आलोचनात्मक निबंध है। यह निबंध नामवर सिंह द्वारा लिखा गया है। यह निबंध आलोचनात्मक निबंधों की पुस्तक वाद विवाद संवाद से लिया गया है। इस निबंध में नामवर सिंह ने प्रगीत का समाज में क्या महत्व है इसके बारे में बताया है। प्रगीत एक ऐसा काव्य है जिसे गाया जा सकता है। लेखक लिखते हैं कि आजकल कविता पर समाज के दबाव को महसूस किया जा रहा है, ठीक है। कविता पर जो है समाज के दबाव को महसूस किया जा रहा है, आजकल ऐसा चल रहा है। आगे देखिए किस तरीके से लिखना है। ऐसे में लेखक उन कविताओं की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं जिनमें काव्य लंबी और मानवता से भरी हुई है, ठीक है। इस निबंध में प्रगीत नामक काव्य के रूप को सामाजिक जातीय प्रकृति और भावना, इसमें यहाँ पे इस निबंध में प्रगीत नामक काव्य के रूप को, ठीक है, प्रगीत नामक काव्य के रूप को सामाजिक जातीय प्रकृति और भावना को दिखाया गया है, जो हजारों वर्षों से हिंदी काव्य की परंपरा का इतिहास रहा है। प्रगीत के बारे में जो हजारों सालों से जो इतिहास रहा है उस चीज को यहाँ पे बताए हैं। आगे देखिए क्या है, इसमें बताया गया है कि प्रगीत काव्य ने समाज और काव्य रचना में अपनी जगह बनाई। इसमें बताया गया है कि प्रगीत काव्य ने क्या किया, समाज, ठीक है, समाज और काव्य रचना में अपनी एक अलग जगह बनाई और अपने महत्व और गुणों को दर्शाया है। प्रगीत धर्मी, ठीक है, प्रगीत धर्मी जो है, जो कविताएं हैं, जो कविताएं हैं वह सामाजिक जीवन को व्यक्त या समझा नहीं पाती है, व्यक्त या समझा नहीं पाती है और ना उसमें इसकी अपेक्षा की जाती है, ठीक है। तो प्रगीत जो है ना, कुछ ऐसे यहाँ पे बताया गया है कि प्रगीत धर्मी जो कविताएं हैं वह सामाजिक जीवन को व्यक्त या फिर समझा नहीं पाती है और ना इससे उसकी जो ना उस उनसे जो है इसकी उपेक्षा अपेक्षा की जाती है। आधुनिक हिंदी कविता में जात कविता में गीति और मुक्तक, आधुनिक हिंदी कविता में गीति और मुक्तक के मिश्रण से नूतन भावभूमि पर जो गीत लिखे जाते हैं उन्हें प्रगीत की संज्ञा दी जाती है। तो यहाँ पे एक चीज और ये याद रखिएगा, प्रगीत की संज्ञा किसे दी जाती है तो आधुनिक हिंदी में, तो आपको ये याद रखनी है, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन इससे बन सकती है। आधुनिक हिंदी कविता में गीति और मुक्तक, आधुनिक हिंदी कविता में गीति और मुक्तक के मिश्रण से नूतन भावभूमि पर जो गीत लिखे जाते हैं उसे प्रगीत की संज्ञा दी जाती है। किस भाव पर? तो नूतन भावभूमि पर जो गीत लिखे जाते हैं उसे प्रगीत की संज्ञा दी जाती है। चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं, आगे यहाँ पे देखते हैं लेखक कहते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ला के काव्य सिद्धांत के आदर्श भी प्रबंध काव्य ही थे। यहाँ पे बोलते हैं कि लेखक कहते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो थे के काव्य सिद्धांत के आदर्श भी प्रबंध काव्य ही थे, क्योंकि प्रबंध काव्य में मानव जीवन का एक महत्वपूर्ण दृश्य होता है। कला की पुकार के कारण यूरोप में प्रगीत चलन अधिक है। तो यहाँ पे यही चीज बताया गया कि कला के पुकार के कारण यूरोप में प्रगीत चलन अधिक है। और यहाँ पे लेखक प्रगीत के बारे में बहुत अच्छे से प्यार से लिखते हैं कि प्रगीत का क्या इतिहास रहा है और आजकल आधुनिक में यहाँ पे प्रगीत का को किसे कहा गया है, इस चीज़ पर भी ध्यान दिया है कि गीति और मुक्तक के मिश्रण से नूतन भावभूमि पर जो गीत लिखे जाते हैं उसे प्रगीत की संज्ञा दी जाती है। तो ये यहाँ पे लिखे हैं। और साथ ही साथ आपको याद रखने वाली बात ये है कि ये जो है अपना यहाँ पे ये जो है प्रगीत और समाज, ये एक आलोचनात्मक निबंध है जो कि नामवर सिंह जी के द्वारा लिखा गया है और यह आलोचनात्मक निबंध वाद विवाद संवाद से लिया गया है। इस निबंध में नामवर सिंह जो है समाज में, में जो है प्रगीत का समाज में क्या महत्व है इसके बारे में बताए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे मेन आपको स्टार्ट ऐसे करनी है। अगर आप इस तरीके से स्टार्ट करते हैं तो आपको मार्क्स ऑब्वियसली पूरा में पूरा मिलेगा, ठीक है। तो निश्चित रूप से आप जिस तरीके से हम आपको बताए हैं बहुत आसान है प्रगीत और समाज में इस तरीके से बताने पे, नहीं तो ऑब्वियसली अगर बात करेंगे तो ये चैप्टर इतना टफ है, इतना इसका सारांश भी अगर बनाएंगे तो टफ होती है कि आप आ, सही से उसको याद नहीं कर पाएंगे। इवन आपको आ, जब आपके सामने रहेगा तब भी आप उसका मीनिंग नहीं समझ पाओगे। तो कुछ इस टाइप इसका हो जाता है, लेकिन फिर भी बहुत आसान यहाँ पे कर दिए हैं। आप इसको कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है, कॉपी में आप अपना नोट डाउन कर लीजिएगा और आराम से उसे रिवाइज करते चलिएगा, ठीक है। तो ऐसे में आपका यहाँ पे ये भी चैप्टर कंप्लीट हो जाएगी प्रगीत और समाज। और आज का पूरा दिन आपको प्रगीत और समाज वाले चैप्टर पे देना है अगर हिंदी का आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आज यहाँ पे ये हो गया सारांश देख लिए। आज ही शाम में हम बात करेंगे सात बज के पंद्रह मिनट पे जो क्लास होगी शाम में, तो उसमें इसका टेस्ट ले लेंगे। जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इस चैप्टर से आपके एग्जाम में आ सकते हैं उन सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे हम टेस्ट ले लेंगे। और आप अगर टेस्ट अटेंड करते हैं तो ऑब्वियसली आप बहुत अच्छा आ, मतलब मार्क्स ला सकते हैं। और ये सारे क्या है कि एक एक दिन में अपना एक एक पूरा चैप्टर कंप्लीट हो रही है, तो इसके लिए बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। जैसे ही और भी वीडियोस आएगी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा अच्छे से, क्लासेस आप अटेंड करते चलेंगे तो इससे क्या होगा, आपकी पढ़ाई बूस्ट होगी, अच्छा होगा। तो ये सब चीज़ है। नॉलेज वाला चैनल, जो भी एजुकेशनल चैनल है, ये सबको आपको ऑब्वियसली सब्सक्राइब करके रखना चाहिए कि आप ऐसे आप स्क्रॉल कर रहे हैं यूट्यूब वगैरह भी, तो आपके सामने अगर वीडियोस आएगी कि प्रगीत और समाज पाठ का सारांश, तो ऑब्वियसली आप देख लोगे, अरे देख लिए, दस मिनट लगा देख लिए, तो इतना में क्या हो गया, आपका पूरा पाँच मार्क्स तैयार हो गया ना, कि अगर आपके एग्जाम में आएगा तो वो चीज़ आसानी से आप लिख सकते हैं। तो ये चीज़ होती है और वीडियो के फॉर्म में देखना बहुत अच्छा रहता है, इसलिए कहा जाता है कि कहीं ना कहीं आप ऑफलाइन में जो पढ़ते हैं कहीं उससे ज़्यादा याद हो जाती होगी आपको ऑनलाइन में, ऐसा चीज़ महसूस होती होगी। आ, तो ये सारा चीज़ तो है ही। तो मतलब अच्छे से पढ़ाई करिए और बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिएगा, साथ ही साथ आप हमें बता सकते हैं वीडियोस कैसा लगा और अपने दोस्तों को भी साथ साथ बताइए कि यहाँ पे अच्छे से पढ़ाई हो रही है, तो वो सारे लोग भी चैनल से जुड़े और अच्छे से अपना पढ़ाई करें। चलिए, तो आज के इस क्लास में बस इतना ही। टाटा, बाय बाय, धन्यवाद।